गुरु ज्ञान का कारक, उनका गुरु एक्टिवेट अच्छा से नहीं है, छः आठ बारह में बैठा है, वक्री होके बैठा है या नीच का होके बैठा है। अगर बुध भी खराब है, दो ग्रह हैं जो हमारी बुद्धि को और हमारे ज्ञान को हमें बैलेंस करते हैं। अगर हमारी बुद्धि अच्छी नहीं है, नीच का हो गया बुध, तो हमारी नीचता लिए हुए हम हो जाएंगे। हम कुछ भी सोचेंगे सिर्फ अपने लिए सोचेंगे, दूसरे के लिए नहीं सोचेंगे, उसका जितना मर्जी नुकसान हो। तो बुधवार के दिन गाय को चारा, है ना, ये करना। और थर्सडे के दिन जितना हो सके चने की दाल, गुड़, ये सब चीज़ों का दान करना शुरू करिए, है ना। हमारे ज्ञान से होना चाहिए। किसको देना है? किसी अच्छे योगी पंडित को, क्योंकि गुरु हमारे पंडित हैं, जो भी मंदिरों में पंडित होते हैं, आप उनको दो धोती कुर्ता ऐसी चीज़ें, ताकि गुरु आपको आशीर्वाद दे, है ना।
हम्म
उनका आशीर्वाद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ ना, जितना गुड़ दे सकते हैं, चने की दाल दे सकते हैं, बेसन के लड्डू दे सकते हैं, पीले वस्त्र दे सकते हैं। लोग तो स्वर्ण भी दान कर देते हैं, जिनके पास है वो सोना भी दान कर देते हैं, उनकी शादी में कन्याओं को दे देते हैं। तो ये सब चीज़ों से हमारी बहुत सारी चीज़ें बैलेंस होती हैं।
कई लोग इसके पीछे वहम करते हैं, अपने बच्चों के कपड़े किसी को नहीं देने, ये इस बात पे आप क्लैरिटी दो।
देखो, कपड़े हमारे शुक्र हैं, हमारी लग्जरीज, हम किस घर से आए हैं, हमारे को कैसे माँ बाप कपड़े पहना रहे हैं, अच्छे ब्रांडेड पहना रहे हैं ना।
हम्म
अगर आपने वो किसी को बिना सोचे समझे दे दिए, because आपने सारी अपनी लग्जरीज दे दी, है ना, तो आप उस कपड़ों को नमक वाले पानी से अच्छे से धो के या डिटोल वाले पानी से धो के ही किसी को दो, कभी भी नुकसान नहीं होगा। आप दे सकते हो पर धो के।
अच्छा। हम्म
उसमें बच्चे की खुशबू नहीं होनी चाहिए, उसमें बच्चे का पसीना नहीं होना चाहिए, उसके अंदर बच्चे की कोई महक नहीं होनी चाहिए।
हम्म वो ये ये बातें चाहे बड़ा है चाहे बच्चा, सब पे लागू होती हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल
तो कपड़ों को नमक वाले पानी से धो के आपने किसी को देना है, ऐसे नहीं देना कि इतने टाइम से।
जी हाँ, दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप पानी, नमक वाले पानी से या डिटोल के पानी से जब धो लोगे तो नेगेटिविटी उसमें से बच्चों की जो भी खुशबू निकल जाएगी।
अच्छा, दे सकते।
हम जिसको मर्जी दें उसका इफेक्ट खत्म हो जाएगा, हम दे सकते हैं। जी
अच्छा, ओके। अच्छा, ये तो हुई बात कपड़ों की। अब हम बात करते हैं बच्चों की जो बुक्स होती हैं, जो कॉपीज़ होती हैं, किताबें, नोटबुक्स जो भी हैं। जैसे कि हम अगर नॉर्मली बात करें तो विद्या बोला जाता है कि जितनी दान की जाए उतनी बढ़ती है। तो लेकिन इसमें भी मेरे को सुनने में यही बात आई है कि अगर आप अपने बच्चों की, मतलब जैसे अभी बच्चे नेक्स्ट क्लास में हो गए तो पिछली क्लास की जो उनकी लिखी हुई कॉपीज़ हैं, उनकी जो बुक्स हैं, तो वो देने से भी कहीं ना कहीं मा, मानते हैं कि विद्या उनको कम आती है।
नहीं नहीं, ज्ञान और विद्या देने से बढ़ती है, कभी कुछ नहीं होता, इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप जितना मर्जी दो, उल्टा ही आपके बच्चों के लिए बेहतर ही होगा, ये अच्छा होगा, ये दे सकते हो।
अच्छा, क्योंकि अपनी बच्चे की लिखी हुई कॉपीज अगर हम्म
आप उसमें मोर पंख डाल दो, राहु का, एक्चुअली राहु वहाँ से हट जाता है जहाँ मोर का पंख आ जाता है, है ना।
अच्छा।
तो आप मोर का पंख डाल दो हर किताब में, अगर बच्चे नहीं पढ़ रहे तो भी मोर का पंख डाल दो, बच्चों का माइंड स्टेबल होगा और वो पढ़ने लगेंगे। आप मोर के पंख भी लगा के ड्रॉ में रख दोगे या कहीं भी रख दोगे ना, तो भी बच्चे पढ़ने लगेंगे। राहु तो वहाँ से भाग जाता है क्योंकि बच्चे शैतान होते हैं।
हम्म।
ब्लैक एंड वाइट चकलना बेलना ले लो, उसमें बच्चों को रोटी बनानी शुरू करके खिलानी शुरू कर दो। जो बच्चे रेस्टलेस हैं, पढ़ते नहीं हैं, ज़िद्दी हैं, उनकी ज़िद ख़त्म हो जाएगी।
अच्छा, ये बहुत ही सरल सा उपाय है बच्चों के लिए।
बिल्कुल। लेकिन इसका बहुत हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है। इवन मेरी बेटी है, उसका बेटा भी बहुत शैतान था, तो जब से करा अब वो सिंसियर होकर पढ़ भी रहा है और उसको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिला है।
आपने क्या बताया? ब्लैक?
ब्लैक एंड वाइट चकलना बेलना, नीचे का वाइट ले लो चाहे ऊपर का ब्लैक ले लो, या नीचे का ब्लैक ले लो ऊपर का वाइट ले लो, बस दो कलर, काला सफ़ेद।
अच्छा अच्छा, ठीक है।